श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। नमस्कार मित्रों, हर हर महादेव। भगवान शिव और माँ पार्वती की कृपा आप और आपके परिवार पर सर्वदा बनी रहे। दर्शकों, यदि आपके काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं तो आप एक काला धागा बांध दें, यहाँ चमकेगी किस्मत, खुलेंगे बंद किस्मत के रास्ते। अक्सर लोगों को हाथ या पैरों में काला धागा पहने देखा होगा। ये बुरी नज़र से बचाने के लिए पहना जाता है, लेकिन ये मामूली सा काला धागा आपकी किस्मत भी चमका देगा। यदि आपके काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं तो आप काले धागे के कुछ उपाय करें। ये उपाय आपकी टेंशन दूर करेंगे और आपकी ज़िंदगी को खुशहाल बनाएंगे। दर्शकों, उपाय जानने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। वास्तुशास्त्र के अनुसार काला धागा किस्मत चमकाने का काम करता है। यदि आपके किसी भी कार्य में अड़चने आ रही हैं तो आप एक काला धागा शनिवार या मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर में हनुमान के चरणों में रखकर उनके दाहिने पैर का सिंदूर लेकर धागे पर 11 बार बिंदी लगाएं। फिर उसी धागे पर नौ छोटी छोटी गांठ बांधते हुए हनुमान चालीसा का पाठ करें। इसके बाद वहीं हनुमान जी के सामने उसे गले में धारण कर लें। यदि आप हाथ में बांधना चाहते हैं तो आप अपने दाहिने हाथ में बांध लें, परंतु ध्यान रखें इस तरह से बांधा गया धागा सिद्ध होता है जो किसी सूतक में जाने से खंडित हो जाता है। भूल कर भी किसी सूतक में न जाएं। यदि आप भूल कर किसी सूतक में चले जाते हैं तो इस काले धागे को उतार कर किसी नदी या तालाब में बहा दें। फिर दोबारा से इसी तरह आप दूसरा धागा सिद्ध करके पहन लें। ऐसा करने से आपके कार्यों में आ रही अड़चनें दूर होंगी, आपके जो भी कार्य हैं वह बनते जाएंगे। इस काले धागे से आप बुरी शक्तियों से बचते रहेंगे। दर्शकों, आज का यह उपाय आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।